Hello guys, welcome back to my channel. तो आज का cake है जिसे आप ग्रीन चटनी और tomato ketchup के साथ सर्व करेंगे। जी हाँ, बहुत ही सिंपल सा sandwich cake है, बहुत ही डिलीशियस और देखने में कितना औसम है ये आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हो। आपके सामने मैंने शेयर किया है, हेल्दी भी है और इसके साथ ये होली के लिए परफेक्ट है क्योंकि इसमें मल्टी कलर की लेयर है जो आपको परफेक्ट होली वाली फीलिंग देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इसकी ग्रीन स्टफिंग वाली लेयर बनाना। उसके लिए आपको चाहिए आधा कप पत्ता गोभी को ग्रेट करके, आधा कप गाजर ग्रेट कर लेना, थोड़ी सी कैप्सिकम डाल देना और कुकुम्बर जो खीरा आता है वो, धनिया, आप चाहें तो अपनी पसंद से को, कोई भी दूसरी वेजिटेबल्स ऐड कर सकते हो। फिर इसमें दो चम्मच धनिए की चटनी डाल देनी है जो हम घर पे रेगुलर बनाते रहते हैं, और मेयोनीज़ डाल देना है वन फोर्थ कप। आपके पास मेयोनीज़ नहीं है तो आप इसकी जगह दही को यूज़ कर सकते हो, गाढ़ा दही ले लेना। और उसके बाद में आप इसमें डाल देना नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, चाट मसाला, इन सबको डाल के आपको कर देना अच्छे से मिक्स। आप कैप्सिकम की जगह ग्रीन चिली भी ले सकते हो तीखा बनाने के लिए। अब दूसरी लेयर जो पिंक लेयर बना रहे हैं उसके लिए आपको चाहिएंगे बॉईल किए हुए आलू आधा कप के अराउंड, उसके अंदर थोड़े से प्याज, आप प्याज नहीं खाते हो तो स्किप कर सकते हो। उसके बाद में बीट रूट जो कि इसको परफेक्ट पिंक कलर दे देगा। आप बीट रूट भी नहीं खाते हो या नहीं है तो आप इसकी जगह कैरेट डाल सकते हो। थोड़ा सा सॉल्ट डाल देना, चिली फ्लेक्स डाल देना इसमें, और उसको बाद में इसको कर देना अच्छे से मिक्स। आप जैसे ही मिक्स करेंगे बहुत ही प्यारा सा पिंक कलर आ गया इसका। और इसमें थोड़ा सा चाट मसाला भी डाल सकते हो, tomato ketchup भी डाल सकते हो यदि आप बच्चों के लिए बना रहे हो तो। अब ये देखिए हमारी दोनों स्टफिंग हो गई है रेडी। अब हम लेंगे ब्रेड स्लाइसेस। मैं यहाँ पे whole wheat bread स्लाइस ले रही हूँ जिसके एजेस मैंने कट कर दिए हैं। आपको सेम यही करना है, एजेस कट करने हैं और कोई भी ब्रेड अपनी पसंद की ले सकते हो। अब थोड़ा सा बटर अप्लाई कर देती हूँ मैं इसके ऊपर। बटर मेल्टेड नहीं है इसलिए मैं थोड़ा थोड़ा सा पीसेज इसके रख देती हूँ। ये कम्प्लीटली ऑप्शनल है, आपको पसंद है तो यूज़ करो, नहीं तो स्किप कर दो। अब मैं इसके ऊपर जो ग्रीन स्टफिंग हमने बनाई थी ग्रीन लेयर के लिए वो अप्लाई कर रही हूँ। इवनली आपको अप्लाई करनी है बिल्कुल इस तरीके से। फिर से आपको ब्रेड लेने हैं, ब्रेड स्लाइसेस, और उनको बटर के साथ रख देना है। आपकी पसंद बटर यूज़ करना नहीं करना, लेकिन थोड़ा सा बटरी फ्लेवर इसमें आना अच्छा लगता है कहीं कहीं पे, इसलिए मैं इस तरीके से बटर अप्लाई कर रही हूँ। आप पिंक स्टफिंग लेंगे, इसकी भी इवन लेयर आपको बना लेनी है। बहुत ही सिंपल सा काम है, बच्चे भी इसको बना सकते हैं और उनको भी एंजॉय आएगा इसको करने में, फ़न है। तो बस ये देखिए दो लेयर का काम हो गया। आप फिर से ब्रेड के स्लाइसेस आप रख देंगे बटर के साथ और फिर से ग्रीन वाली स्टफिंग लेंगे आप और इसको अप्लाई कर देंगे, स्प्रेड कर देंगे बिल्कुल इस तरीके से। इस बार मैं थोड़ा सा चीज़ ले रही हूँ, ग्रेटेड चीज़। ये भी कम्प्लीटली ऑप्शनल है, आपको पसंद है, अवेलेबल है तो आप ग्रेट करके यूज़ कर लीजिए, नहीं तो स्किप कर दीजिए। और फिर अब इसको लास्टली हम लास्ट लेयर से ब्रेड से कवर कर देते हैं। इसको थोड़ा सा प्रेस कर देंगे आप इसको ताकि सब आपस में सेट हो जाए और इसको फ्रीज में रख देंगे पंद्रह मिनट के लिए। ये देखिए कितना प्यारा सा लग रहा है अभी। अब हम जो फ्रॉस्टिंग है वो बना लेते हैं। इसकी फ्रॉस्टिंग नॉर्मल क्रीम वाली फ्रॉस्टिंग नहीं है, स्वीट फ्रॉस्टिंग नहीं बनाएंगे। तो क्रीम चीज़ लिया मैंने, उसके साथ ही मैं दही को आ, मतलब लटका के रख दिया था, उसका एक्स्ट्रा जो पार्ट वाटर होता है, पानी पार्ट होता है, उसको निकाल दिया था। इसमें थोड़ा सा सॉल्ट डाल देते हैं आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट कम ज़्यादा कर लीजिएगा। और थोड़ा सा मेयोनीज़ जो इसको अच्छा सा फ्लेवर देगा, बिल्कुल जो सैंडविच वाली फीलिंग है वो भी देगी मेयोनीज़ इसके अंदर। और इनको अच्छे से विस्क कर लेना है। और हैंड विस्क कर लेंगे तो भी बेटर है, इलेक्ट्रिक बीटर हर किसी के पास नहीं होता है, इसलिए हैंड विस्क कर लें इसको 10 से 15 मिनट। तब तक ये हमारे स्लाइसेस है जो ब्रेड cake की वो भी सेट हो गई है। ये देखिए कितनी प्यारी सी लग रही है ना। अब ये जो हमने फ्रॉस्टिंग बनाई है इसको इस पर अप्लाई करना है। कुछ हार्ड एंड फास्ट नहीं है, आपको इवनली बस अप्लाई कर देना कि हर जगह से ये कोट हो जाए, बिल्कुल इस तरीके से। ये देखिए कोई नाइफ से किसी से भी आप इस तरह से अप्लाई कर दीजिएगा। ये देखिए मैंने अप्लाई कर दिया। अब हम इसको डेकोरेट कर देते हैं। उसके लिए आपको क्या लेना है, सम बीटरूट ले लेना है थोड़ा सा, और स्पून की हेल्प से इस तरीके से इसका बॉर्डर बना देना है ताकि ये थोड़ा अट्रैक्टिव बन जाए हमारा जो sandwich cake है, vegetable cake है वो। तो ये देखिए इस तरीके से आपको इसको चारों तरफ लेयर कर लेनी है इसकी। और उसके बाद क्यूकम्बर लेना है, खीरा, उसको हाफ स्लाइस इस तरीके से कट कर लेना है आपको, और ज़्यादा बड़ा भी नहीं और ज़्यादा थिन भी नहीं होना चाहिए स्लाइस। और इस तरीके से इसको हम अप्लाई कर देंगे यहाँ पे ताकि बहुत प्यारी सी डिज़ाइन बन जाए, आप देख सकते हो। अब मैंने ऊपर भी इस तरीके से एक फ्लावर बना लेना हमको, ताकि और इसको आपके दिमाग में कुछ और भी डिज़ाइन आइडिया आ रहे तो आप वो भी यूज़ कर सकते हो। तो ये हमारा देखिए Holi special vegetable cake sandwich cake बन के रेडी हो गया है। इसको एंजॉय कीजिए फ्रेंड्स।